गुड इवनिंग एवरीवन, मैं Satyam Tiwari आप सभी का स्वागत करता हूं Agri Journey YouTube channel में। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में आपसे बात करने वाले हैं इंडिया top 10 horticulture universities के बारे में। हम जानेंगे कि आपकी इंडिया की गवर्नमेंट और आईसीआर से एफिलिएटेड ऐसी कौन-कौन सी यूनिवर्सिटीज़ है हॉर्टिकल्चर की जिनकी इंडिया में टॉप रैंकिंग आती है, तो उन यूनिवर्सिटीज़ के बारे में हम आपसे बात करेंगे। और ये वीडियो एग्रीकल्चर और हॉर्टिकल्चर स्टूडेंट के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हम इस वीडियो में ये भी बात करेंगे कि आपको हॉर्टिकल्चर करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, क्या प्रॉब्लम्स होती है हॉर्टिकल्चर करने की, वो सारी डिटेल्स में हम बात करेंगे। और आप सभी को एक चीज़ पता है कि एग्रीकल्चर के बाद अगर कोई पॉपुलर डिग्री प्रोग्राम है यूजी में तो वो आपका जो है bsc horticulture जो है सबसे ज़्यादा पॉपुलर डिग्री प्रोग्राम्स माना जाता है और प्राइवेट सेक्टर में बहुत ज़्यादा स्कोप भी है। आगे हम बात करेंगे आपसे। और यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात करेंगे कि आपकी यूनिवर्सिटीज़ की फीस स्ट्रक्चर को लेकर भी हम बात करेंगे कि आपकी यूनिवर्सिटीज़ की एनुअल फी क्या रहती है और इसमें प्लस हॉस्टल चार्जेस भी आपके इंक्लूड होते हैं। तो उन यूनिवर्सिटीज़ के हम फी स्ट्रक्चर की बात करेंगे, सारी जो आपकी top 10 यूनिवर्सिटीज़ है एक एक करके आप उनकी फी बताएंगे। तो जो भी स्टूडेंट्स नए हैं तो भाई सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आपसे वीडियो में कुछ भी इन्फॉर्मेटिव लगता है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और आपको कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं, ठीक है। तो चलिए नंबर 10 पर जो यहाँ पे आपकी यूनिवर्सिटीज आती है, आप सभी को पता है एग्रीकल्चर कोटा में जो आपकी यूनिवर्सिटीज है, एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज कोटा राजस्थान में, तो ये आपकी देखा जाए तो राजस्थान की एक टॉप रैंकिंग की यूनिवर्सिटीज है राजस्थान कोटा में बीएससी एग्रीकल्चर की। बट यहाँ पे हॉर्टिकल्चर में इसकी 10वीं रैंकिंग आती है और इसकी अगर एनुअल फी की बात करें तो 17,400 रुपये आपकी इसकी एनुअल फी होती है। एग्रीकल्चर हॉर्टिकल्चर की सेम फी होती है। नंबर 9 पे जो आपकी यूनिवर्सिटीज आती है वो है, आप सभी को ये चीज़ें पता नहीं होगी, but Sher e Kashmir universities of horticulture science technology Srinagar Jammu and Kashmir में आपकी ये स्थित है। बीटेक एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग के लिए इंडिया टॉप रैंकिंग यूनिवर्सिटीज है आपकी शेर ए कश्मीर। एनुअल फी की बात करूं तो 50,400 रुपये जो है आपकी इसकी एनुअल फी होती है, ठीक है, शेर ए कश्मीर यूनिवर्सिटी की। नंबर यहाँ पे बात करें 8 की, तो नंबर 8 पे जो आपकी यूनिवर्सिटी आती है वो है आईजीकेबी रायपुर छत्तीसगढ़, इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय आपका रायपुर छत्तीसगढ़ में है। ये भी आपकी जो है बीएससी एग्रीकल्चर के लिए टॉप रैंकिंग की यूनिवर्सिटी, तो छत्तीसगढ़ की तो नंबर 1 यूनिवर्सिटी भाई है ही है। और इसकी एनुअल फी की बात करूँ 17,160 रुपये आपकी टोटल इसकी एनुअल फी रहेगी और इसमें हॉस्टल चार्ज भी इंक्लूड होते हैं। नंबर 7 पे बात करें तो जूनागढ़ एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी आपकी गुजरात की ये एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज है और इसके बहुत सारे सब कैंपस भी हैं। बेसिकली मैंने आप सभी को ये चीज़ें बता रखी हैं वीडियोस के माध्यम से। और इसकी एनुअल फी की बात करें तो 26,700 रुपये टोटल इसकी आपकी एनुअल फी रहती है, प्लस हॉस्टल चार्जेस भी इसमें इंक्लूड होते हैं। नंबर यहाँ पे 6 की बात करें तो नंबर 6 पे आपकी यूनिवर्सिटीज आती है सेंट्रल एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज इम्फाला।
मणिपुर में स्थित है आपकी यूनिवर्सिटी, सेंट्रल एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज और बहुत बेहतर यूनिवर्सिटीज है आपकी सेंट्रल एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी इम्फाला में, है ना। और इसकी एनुअल फी की अगर बात करूं मैं तो फीस स्ट्रक्चर में ग्यारह हज़ार अप्रॉक्स में इसकी आपकी फीस होती है सेंट्रल एग्रीकल्चर मणिपुर की, ठीक है। नंबर यहाँ पे बात करें फाइव पे, तो टॉप फाइव में अपन आ चुके हैं। तो टॉप फाइव में जो आपकी यूनिवर्सिटीज है वो doctor Y S R horticulture university Visakhapatnam, है ना, आपकी आंध्र प्रदेश में ये यूनिवर्सिटीज है। तो हॉर्टिकल्चर स्पेशलिस्ट यूनिवर्सिटीज आपकी doctor Y S R horticulture universities, ठीक है। इसकी हम फीस स्ट्रक्चर की बात करें आपसे तो बयालीस हजार दो सौ निन्यानवे रुपए इसकी टोटल आपकी जो है फी रहती है, एनुअल फी है, प्लस हॉस्टल चार्जेस भी ऐड होते हैं। ये आपकी जो है दिख रहा है आपको इसका कैंपस है। नंबर चार पे जो यूनिवर्सिटीज आती है वो है आपकी doctor Rajendra Prasad central agriculture university Pusa Samastipur Bihar में स्थित है, है ना। और बहुत अच्छी यूनिवर्सिटीज है, झांसी के बाद इसी की रैंकिंग आती है। और फीस स्ट्रक्चर की बात करूं तो इकतीस हजार सात सौ सत्तर रुपए के आसपास अप्रोक्स में आपकी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की फी होती है हॉर्टिकल्चर की। नंबर थर्ड पे आपकी आती है तमिलनाडु एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी आपकी टी ए एन यू। आप सभी को पता है साउथ की बहुत ज़्यादा फेमस टॉप रैंकिंग यूनिवर्सिटीज है साउथ इंडिया की Tamil Nadu agriculture university. Fees structure की अपन बात करें तो इक्यावन हज़ार एक सौ नब्बे रुपये आपकी टोटल एनुअल फी होती है तमिलनाडु एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज की। नंबर बात करूं यहाँ पे सेकंड की, तो नंबर सेकंड पे आपकी आती है R L B C A U Jhansi. आप सभी को पता है ये इसका कैंपस दिख रहा है आपको, एक इंडियाज बेस्ट बहुत कैंपस, सभी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज में इसका कैंपस सबसे बेस्ट है, है ना, झांसी में स्थित है। और इसकी फीस स्ट्रक्चर की बात करूं मैं आपसे तो आप देख सकते हो चौदह हजार एक सौ, चौदह हजार आठ सौ निन्यानवे रुपये आपकी टोटल इसकी जो है एनुअल फी होती है। भाई नंबर फर्स्ट पे आ चुके हैं अपन, तो नंबर फर्स्ट पे आती है doctor Y S Parmar university आपकी सोलन हिमाचल प्रदेश में है। ये आपको बताने की जरूरत नहीं है, आप सभी को ये चीजें पता है कि इंडियाज नंबर वन यूनिवर्सिटी है भाई आपकी डॉक्टर वाई एस परमार। इसके बहुत सारे सब कैंपस भी हैं। इसकी एनुअल फी की बात करें तो छत्तीस हजार छह सौ अस्सी रुपए इसकी पर सेमेस्टर आपकी यहाँ पे फी लगती है, है ना। और अगर इसकी बात करें तो फॉरेस्ट्री के लिए इंडिया में टॉप रैंकिंग यूनिवर्सिटीज है, हॉर्टिकल्चर के लिए तो है और फॉरेस्ट्री के लिए भी आपकी इंडिया की टॉप रैंकिंग यूनिवर्सिटीज है। अब यहाँ पे एक और डाउट आता है स्टूडेंट्स को, क्या हॉर्टिकल्चर करना चाहिए? बिल्कुल यहाँ पे हॉर्टिकल्चर करना चाहिए, ठीक है। बीएससी एग्रीकल्चर हॉर्टिकल्चर में कोई ज़्यादा मेजर यहाँ पे डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है। कॉलेज की अगर मैं बात बात करूँ आपसे तो सेम यहाँ पे इनका सिलेबस रहता है, करिकुलम बिल्कुल इनका सेम रहता है, सिलेबस सेम रहता है, थोड़ा सा चेंजेस देखने को मिलते हैं कि आपको एग्रीकल्चर जो डिग्री प्रोग्राम्स होते हैं इनमें ज़्यादातर हॉर्टिकल्चर की जो आपकी क्रॉप्स होती हैं उन पे ज़्यादा यहाँ पे फोकस किया जाता है, बाकी कुछ भी यहाँ पे ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है बीएससी एग्रीकल्चर और हॉर्टिकल्चर में। ये जो आपकी स्टेट की यूनिवर्सिटीज़ हैं और स्टेट ने यहाँ पे थोड़ा सा डिफरेंस यहाँ पे पैदा किया हुआ है बीएससी एग्रीकल्चर और हॉर्टिकल्चर में, बाकी यहाँ पे कोई भी ज़्यादा डिफरेंस नहीं है।
बट फिर भी यहाँ पे बहुत सारी आपकी जॉब्स होती हैं कि जिनमें ओनली बीएससी एग्रीकल्चर के स्टूडेंट्स जो है एलिजिबल माने जाते हैं, हॉर्टिकल्चर के स्टूडेंट्स यहाँ पे एलिजिबल नहीं माने जाते। जैसे अगर मैं यहाँ पे बात करूँ आपसे तो नाबार्ड की आपकी कुछ जॉब्स होती हैं जिनमें ओनली आपके एग्रीकल्चर के स्टूडेंट्स को लिया जाता है, हॉर्टिकल्चर के स्टूडेंट्स को नहीं लिया जाता। और भी बहुत सारी यहाँ पे जॉब्स हैं आपकी, ठीक है, एफको वगैरह की भी वैकेंसी निकलती है जिनमें ओनली एग्रीकल्चर के स्टूडेंट्स को लिया जाता है, हॉर्टिकल्चर को नहीं लिया जाता। बाकी कोई भी यहाँ पे ज़्यादा मेजर इशू देखने को नहीं मिलता है। बाकी सारे एग्रीकल्चर हॉर्टिकल्चर स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पे एलिजिबल माने जाते हैं। एग्री हॉर्टी दोनों बेसिकली एग्रीकल्चर के स्टूडेंट्स को यहाँ पे हर एक एग्जाम के लिए एलिजिबल है, बट हॉर्टिकल्चर के लिए थोड़ा सा यहाँ पे क्राइटेरिया कभी-कभी जो है जॉब्स में मेंशन कर दिया जाता है कि भाई ओनली यहाँ पे एग्रीकल्चर के स्टूडेंट्स जो है एलिजिबल माने जाएंगे। बट फिर भी बहुत सारी ऐसी वैकेंसीज हैं जो ओनली हॉर्टिकल्चर के स्टूडेंट्स के लिए निकलती हैं। अगर बात करूं मैं आपसे, एफसीआई हो गया आपका, जो फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया है, ये ओनली आपकी आ, मतलब ये है कि भाई पर्टिकुलर तरीके से हॉर्टिकल्चर वालों के लिए वैकेंसी निकालता है, तो ऐसा नहीं है। आपके बहुत सारे स्कोप है हॉर्टिकल्चर में। खासतौर से अगर बात करूं प्राइवेट सेक्टर में सबसे ज़्यादा यहाँ पे स्कोप देखने को मिलता है हॉर्टिकल्चर में, है ना। और यहाँ पे बहुत सारी वैकेंसीज भी निकलती रहती है। अभी एमपी में ही आपकी लेटेस्ट वैकेंसी निकली हुई थी, उद्यान विकास अधिकारी हो गया, आपकी बहुत सारी वैकेंसी निकलती है हॉर्टिकल्चर में। ऐसा कोई भी यहाँ पे इशू नहीं है। ये स्टूडेंट्स के माइंड में यहाँ पे क्रिएट किया गया है कि हॉर्टिकल्चर बोला है, हॉर्टिकल्चर नहीं लेना चाहिए। हॉर्टिकल्चर सबसे बेस्ट है, अगर आपको मिलता है तो बिल्कुल यहाँ पे बेझिझक लेना चाहिए, ठीक है। और आने वाले टाइम में यहाँ पे हॉर्टिकल्चर के लिए बहुत ज़्यादा स्कोप है, बस आप वेट करो, बहुत ज़्यादा स्कोप देखने को मिलेगा हॉर्टिकल्चर के स्टूडेंट्स के लिए, ठीक है। और अभी गवर्नमेंट के आप सभी को पता है पॉलिसीज बहुत सारी चेंज हुई है, तो मेजर मेजर यहाँ पे चेंजेस हुए हैं, तो बिल्कुल यहाँ पे हॉर्टिकल्चर के स्टूडेंट्स के लिए बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप लोग बोलोगे कि हॉर्टिकल्चर के लिए कौन-कौन सी जॉब्स हैं, अगर उस पर आप वीडियो चाहते हो तो मेरे को कमेंट करके जरूर बताना, मैं आपके लिए एक सेशन तैयार करूंगा कि कौन-कौन सी जॉब जो है एलिजिबल है आपके हॉर्टिकल्चर के स्टूडेंट्स। बाकी जो है अगर वीडियोस पसंद आए तो लाइक जरूर करना, और मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।